सो फ्रेंड्स, एक लेटर बहुत ज़्यादा वायरल हो रहा है अभी, लगभग दो ढाई घंटों से ये लेटर बहुत ज़्यादा वायरल हो रहा है। देखिए, जयप्रकाश यूनिवर्सिटी छपरा का ये लेटर है और इसमें जो है यहाँ पे देखिए, इस लेटर को मैं थोड़ा सा जूम करता हूँ ताकि आपको अच्छे से दिखाई दे। देखिएगा, इस लेटर में जो है बोला क्या जा रहा है कि पेपर फिफ्थ इनका होने वाला था, ठीक है, आ, इनका इंटरनल एग्जाम चल रहा है जो कि 21 से लेके 23 तक जो है इनका प्रैक्टिकल एग्जाम भी है पेपर फिफ्थ का, और ये जो है इसको इन्होंने थोड़े टाइम के लिए कैंसिल कर दिया है, ठीक है। कैंसिल क्यों किया गया है, रीज़न दिखाया जा रहा है because 67 BPSC prelims examination is going to be held on 21 September 2022। अच्छा ठीक है, देखिए, और ये लेटर देखिए, लेटर भी आज का है। अब देखिए यहाँ पे बात आती है कि इस लेटर को हम लोग देखें तो क्या सही में एग्ज़ाम 21 को होने जा रहा है। देखिए, ऑफिशियल वेबसाइट पर अभी तक न्यूज़ आया नहीं है, लेकिन जो मेरे सोर्सेज हैं और जो मुझे ऐसा फील हो रहा है, देखिए 90% चांसेस हैं कि 21 को एग्ज़ाम नहीं हो रहा है। अच्छा, आप लोग बोलिएगा यहाँ पे तो सर नोटिस में दिया है कि 21 को होगा। जी हाँ, नोटिस में दिया है। एक्चुअली इनके पास भी पुराना ही वाला जो सर्कुलर गया होगा, लाइक जब आ, हमारे मुख्यमंत्री साहब ने जो बोला उस टाइम जो सर्कुलर गया या उससे पहले का जो सर्कुलर गया था, और माइट भी ये लोग भी बात कर रहे होंगे on the basis of news, उस पे बेसिस पे ही ये लोग बात कर रहे होंगे, जो न्यूज़पेपर में लोग देख रहे हैं, जो न्यूज़ चैनल में देख रहे हैं, जो यूट्यूब पे देख रहे हैं ये लोग कि 21 सितंबर को एग्जाम होना है, 21 सितंबर को एग्जाम होना है, माइट भी उस बेसिस में ही ये लोग बात कर रहे हैं। तो 90% चांसेस यहाँ पे है कि शायद एग्जाम 21 को ना हो, क्योंकि देखिए आज हो गया है 5 खत्म, है ना, दस साढ़े दस रात के बज रहे हैं अभी, खत्म हो चुका है, कल 6 तारीख है। और आज अभी मैंने 2 घंटे पहले एक कॉल रिकॉर्डिंग भी डाला है जिसमें कि जो है उस कॉल रिकॉर्डिंग में एक स्टूडेंट ने पूछा है bpsc ऑफिस में कॉल करके कि सर क्या एग्जाम ट्वेंटी फर्स्ट को ही है, अभी तक कोई ऑफिशियल नोटिस तो आया नहीं है, अगर ऑफिशियल नोटिस आता तो हम लोग को एक सहूलियत मिल जाता, टिकट वगैरह बनवाते। तो उन्होंने बोला कि देखिए संभावित है, उन्होंने ये वर्ड यूज़ किया है संभावित है, ये भी श्योर नहीं कुछ बोल रहे हैं। दूसरी बात इन्होंने बोला 1 से 2 दिन में ऑफिशियल नोटिस जो है वेबसाइट पे आ जाएगा, लेकिन इन्होंने कोई भी बात ये नहीं बोली है कि एग्जाम ट्वेंटी फर्स्ट को ही होगा। दो चीज़ यहाँ पे आ रहा है, अभी 2 घंटे पहले ये वो वाला ऑडियो वायरल हुआ, उसके बाद ये लेटर वायरल हो रहा है। यहाँ पे काफ़ी ज़्यादा ही हौच पौच है, एग्जाम होगा कब, होगा कब, होगा कब। लेकिन जो मुझे ऐसा लग रहा है, देखिए अभी जैसा सिनारियो बन रहा है, मतलब मुझे ऐसा लग रहा है 90% मुझे ऐसा गट फीलिंग आ रही है। देखिए ये मैं ये नहीं बोल रहा हूँ ऑफिशियल सोर्सेज कुछ नहीं है, जो मेरी गट फीलिंग ये बोल रही है कि 90% ऐसा चांस है कि एग्जाम जो है 21 को जो है कैंसिल हो जाएगा। देखिए बहुत हार्ड रीज़न ये है, यूपीएससी एग्जाम के साथ इनका एग्जाम क्लैश हो रहा है, पहला चीज़। दूसरा फिर 26 से यूपीपीसीएस का भी एग्जाम है, तो ध्यान दीजिएगा इन लोगों का एग्जाम का डेट पहले से शेड्यूल्ड था, आप बीच में अपना एग्जाम डेट लाए हो, जाहिर सी बात है तो आपको ही एग्जाम को आगे पीछे करना पड़ेगा। बात समझ रहे हो आप व्हाट I am saying, कि bpsc ने सडनली डेट दिया है। यूपीएससी का कैलेंडर तो एक साल पहले से रिलीज हो रखा है, यूपीपीसीएस ने चार महीने पहले ही रिलीज कर दिया है, तीन महीने पहले ही बोल दिया कि हम फलाने डेट पे एग्जाम लेंगे मेंस का। तो इन लोगों ने पहले से ही सब कुछ क्लेरिफाई कर रखा है। दिक्कत आप में है, आपने लेट नोटिफाई किया है तो आप ही को आगे पीछे जाना पड़ेगा। तो जो हार्ड चांसेस बन रहे हैं कि माइट भी इनके ऊपर भी प्रेशर बन रहा है, ये लोग भी जान रहे हैं यूपीपीसीएस का एग्जाम है, यूपीपीसीएस को ये लोग इग्नोर भी कर दे, चलो ठीक है, लेकिन यूपीएससी का पेपर है तो इन लोग भी के ऊपर भी ऐसा प्रेशर है, तो माइट भी डेट एक्सटेंड हो सकता है, शायद अक्टूबर के फर्स्ट वीक में एग्जाम लिया जा सकता है, लेकिन आपको 21 तारीख ही मान के चलना है और पढ़ाई 21 तारीख के हिसाब से ही करनी है। तो I hope ये वाला वीडियो और ये न्यूज़ आप देख रहे होंगे, इनसे आप लोगों को बहुत ज़्यादा ही कन्फ्यूज़न हो रहा होगा, तो शायद मैंने थोड़ा कन्फ्यूज़न दूर किया होगा। वीडियो को शेयर करिए, वीडियो अगर अच्छा लगा हो तो चैनल सब्सक्राइब कीजिए। Thank you.